Ram Ram. Pet ki garmi कैसे निकलेगी, पेट में जो एक्सेस हीट प्रोड्यूस हो रही है उसको कैसे निकालेंगे। अब देखो, पेट में जो गर्मी बन रही है वो एक तरीके से डिज़ास्टर का काम करेगी बॉडी के लिए। क्यों? क्योंकि जब भी आप लेटोगे चैन से पहली बात तो सो नहीं पाओगे। दूसरी चीज़, एसिड प्रोडक्शन थोड़ा बढ़ जाता है, एक्सेस एसिड प्रोडक्शन हो जाता है बॉडी में। तीसरी चीज़, बॉडी में बहुत सारे अदर प्रॉब्लम चालू हो जाती हैं जो हमें लगता है किसी अलग वजह से है, बट वो होता है पेट में गर्मी की वजह से। तो आज हम लोग उसी को ट्रीट करेंगे बहुत सिंपल वे में और बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा आपको कि पेट की गर्मी को दूर करते कैसे हैं। ठीक है, सबसे पहली बात याद रखनी है कि पेट की गर्मी जो होती है वो आती कैसे है। देखो क्या होता है कि बॉडी में जब हमारा गट मतलब पेट जो है वो जब ज़्यादा काम करने लगता है तो एक हीट प्रोड्यूस करने लगता है। ठीक है, और वो हीट मतलब हीट प्रोड्यूस करता है, एसिड प्रोड्यूस करता है। वो आता है कई बार बहुत जब आप हैवी फूड खाते हो, जैसे कि बहुत से लोग ज़्यादा मीट खाते हैं उससे हो सकता है, या फिर डाइट में बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट है तो उससे भी हो सकता है। ठीक है, या फिर बहुत ज़्यादा जो डेयरी प्रोडक्ट है वो खाते हो उससे भी हो सकता है। तो बहुत सारे फैक्टर डिपेंड करते हैं कि हीट प्रोड्यूस आपके पेट में कितनी होगी। ठीक है, अब ये हमें पता कैसे चलेगा कि बॉडी में हीट बन रही है। देखो, जब भी आप सोते हो, जैसे लिखा है ना पेट की गर्मी, वो सेम वैसे ही महसूस होता है। मतलब जब आप पेट लेटते हो तो देखोगे पेट में एकदम गरम गरम लगेगा। ठीक है, जैसे कुछ उबल रहा हो पेट में, जैसे हम लोग बॉयल करने के लिए पानी नहीं रख देते हैं, इसी तरीके कुछ फीलिंग आती है और थोड़ी सी चुभन होती है पेट में। ठीक है, उसके बाद आपको ऐसा लगेगा उलझन हो रही है, मतलब कि डकार आ रही है, या फिर हम ये कहें जिसको खट्टी डकार बोलते हैं वो आ रही है, सीने में जलन हो रही है। ये सारी जो चीज़ें होती हैं, ये सारी चीज़ें हैं रीज़न कि आपके पेट में गर्मी बढ़ रही है। ठीक है, अब ये तो हो गई प्रॉब्लम्स की बात, बट हम चलते हैं सीधे सोल्यूशन की तरफ। सिंपल सिंपल चीज़ें बताएंगे, इनको बस फॉलो करना और ज़्यादा कुछ ऐसा करना नहीं है। सबसे पहली चीज़ है, जितनी भी ड्रिंक्स आती हैं हेल्थ की जो पेट से रिलेटेड होती हैं उनको यूज़ करो। क्या आती हैं? सबसे पहला आता है आपका बेल का शरबत, सुपर फूड कह सकते हैं हम इसको, बहुत बेहतरीन है गर्मियों के लिए, पेट को पेट की गर्मी को शांत करने के लिए one of the best food है बेल का शरबत, सबसे पहली चीज़। दूसरी चीज़ आती है यहाँ पे नारियल का पानी, कोकोनट वाटर, कूलेंट का काम करेगा, बॉडी की हीट को बहुत हद तक कम करेगा। तीसरा काम आपको क्या करना है, बहुत ज़्यादा अगर हीट प्रोड्यूस हो रही है तो कोशिश करो कि जितना भी सोक्ड आइटम आप खा सकते हो, बॉयल आइटम हल्का सा खा सकते हो जिसमें तेल मिर्च मसाला बहुत कम हो। अगर खाना भी है तो जिसे अपने यहाँ भरता बनता है आलू का, ठीक है, आलू प्याज टमाटर डाल के, वो सबसे बेस्ट है, क्योंकि नॉर्मल खाना रहेगा पेट की हीट नहीं बढ़ने देगा वो। ठीक है, चौथी चीज़ यहाँ पे हमें क्या करनी है कि जो वो क्या कहते हैं उसको, धनिया आती है, जो खड़ी वाली धनिया आती है, सौंफ और जीरा, इन तीनों चीज़ों को अगर मिला के एक पाउडर आप बना लेते हो और आधा चम्मच सुबह गर्म पानी के साथ पीने लगते हो, तब भी बॉडी की जो हीट है वो बहुत हद तक आपकी कम हो जाती है। पांचवी चीज़ की अगर हम यहाँ पे बात करें बॉडी हीट को निकालने के लिए, तो कोशिश ये करो कि जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड डाइट पे रहो। ठीक है, लिक्विड डाइट में जैसे कि अगर आप दलिया खाते हो थोड़ा पतला दलिया खाओ, उसके बाद पानी दिन भर में ज़्यादा पीना है, गन्ने का जूस पी लिया, बेल का शरबत, एलोवेरा जूस, आंवला जूस, इस तरीके की जितनी भी चीज़ें हैं जिनमें लिक्विड ज़्यादा है, ठीक है, उनको कंज्यूम करो, जिससे कि पेट की गर्मी निकालने में आपको बहुत आसानी मिलेगी।
आखिरी चीज़ की अगर हम यहाँ पे बात करें कि पेट में अगर हीट ज़्यादा प्रोड्यूस हो रही है तो दही का इस्तेमाल मत करना, दही की जगह छाछ इस्तेमाल करना, ठीक है। क्योंकि जो दही होता है वो भी आपकी बॉडी में हीट ज़्यादा बढ़ा सकता है, जबकि वहीं मट्ठा जिसको छाछ बोलते हैं वो बॉडी की हीट को कम करता है और मट्ठा ठंडा भी होता है, साथ में प्रोटीन भी देता है। तो मट्ठा यूज़ करो दही की जगह। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।